सो, दोस्तों आ चुके हैं एक न्यू वीडियो के साथ में एक धमाकेदार वीडियो के साथ में। अगर आप एक अपना एक best zero balance account open करना चाहते हो छोटे मोटे लेन देन करने के लिए अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो ये वीडियो काफ़ी आपके लिए यूजफुल साबित हो सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं कि open book में zero balance account कैसे ओपन कर सकते हो। open book में zero balance account open करने के कौन कौन से आपको फ़ायदे देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात कर लेते हैं कि अगर आप इस एप्लीकेशन के थ्रू भाई अकाउंट ओपन करते हैं तो यहाँ पर इंस्टेंट ही अपनी यूपीआई आईडी को एक्टिवेट कर सकते हैं। इंस्टेंट ही यहाँ पर आपको virtual debit card देखने को मिल जाता है। Virtual debit card जो इसका है वो SbM Bank की तरफ से प्रोवाइड karaya jata Hai, जिससे दोस्तों आप यूपीआई बड़ी आसानी के साथ में यूपीआई एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर आपको एक ऐसा zero balance account open करना है तो आप open book में बड़ी आसानी के साथ में यहाँ पर अकाउंट अपना ओपन कर सकते हो। Zero balance account मिलेगा, कोई भी पैसा आपको पे करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसमें जो virtual debit card मिलेगा वो भी बिल्कुल आपको फ्री में मिलेगा, किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्जेस भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। इस वीडियो में हमने यहाँ पर प्रॉपर तरीके से लाइव प्रोसेस के साथ में स्टेप बाय स्टेप हमने बताया है कि कैसे आप अपने open book में एप्लीकेशन के थ्रू आप अपना zero balance account open करेंगे, यूपीआई आईडी कैसे एक्टिवेट करेंगे, कैसे आपको virtual debit card मिलेगा, आधार केवाईसी आपको कैसे करना होगा, ये सब कुछ हमने लाइव ही दिखाया है। तो वीडियो दोस्तों काफ़ी यूजफुल है, वीडियो को पूरा देखना है और हो सके तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए फिर फटाक से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। अब दोस्तों open book में अपना अगर आप zero balance account open करना चाहते हैं तो अकाउंट ओपन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक आपको लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज में कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएंगे। आप यहां पर देख सकते हैं ये open book जो है आपको जो एक zero balance account provide कराती है। सो यहाँ पर मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर आप यही वाला मोबाइल नंबर आपके फ़ोन में डला हुआ है तो ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। तो इस नंबर को आपको सेलेक्ट कर लेना है। Then यहाँ पर देख सकते हैं कि इस नंबर को वेरीफाई करा जाएगा। तो इस मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी इस बॉक्स में फिल कर देना आपको है। Then इसके बाद में वेरीफाई एंड प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। अगर कोई और नंबर है तो यहाँ पर यूज़ अनदर नंबर के ऑप्शन पर क्लिक करके आप उस नंबर को टाइप कर सकते हैं। हमारे केस में यहाँ पर ओटीपी फिल हो चुकी है, आप देख सकते हैं। हम वेरीफाई एंड प्रोसीड करेंगे। अब भाई सो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके फ़ोन में जितनी भी जीमेल लॉगिन होगी तो यहाँ पर आ जाएगी। अगर इनमें में से कोई भी मेल आईडी है और आप इस बैंक अकाउंट से लिंक करना चाहते हो तो वाली मेल को आपको सेलेक्ट कर लेना रहेगा, ठीक है। Then इसके बाद में कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं कि आपकी मेल आईडी ऑटोमेटिक फिल हो जाएगी। अगर आपके पास कोई भी रेफरल कोड है तो आप टाइप कर सकते हैं, अगर स्क्रीन पर दिखेगा तो टाइप कर सकते हैं, वरना इसे आप फ्री छोड़ेंगे और कंटिन्यू करेंगे। सो इसके बाद में कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कि open book और आपका नाम देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर सिग्नेचर भी देखने को मिलेंगे जो भी रिकॉर्ड्स होंगे। Then इसके बाद में कंटिन्यू। सो इसके बाद में दोस्तों देखेंगे कि सक्सेसफुल आपका यहाँ पर अकाउंट कुछ इस तरीके से क्रिएट हो गया है। अभी दोस्तों यहाँ पर पूरा अकाउंट नहीं क्रिएट है क्योंकि अभी हमें यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन भी कराना होगा, ये सारी चीज़ें करानी होगी। आपको डेबिट कार्ड कैसे एक्टिवेट करना है वो भी हम यहाँ पर आपको बताने वाले हैं। कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा।
नीचे देखेंगे कि open book का सेक्शन मिलेगा, बैंकिंग का मिलेगा, ट्रांजैक्शन का मिल जाएगा और यहाँ पर भी आपको कई तरीके के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं और आपका वैलेट वगैरह यहाँ से देखने को मिल जाता है। देन दोस्तों यहाँ पर अब हमें करना क्या होगा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक, एक बैंकिंग का सेक्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। सो कुछ इस तरीके से इसके बाद में हमारा अकाउंट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं ओपन अकाउंट, आपका account number, IFSC code, UPI ID, ये सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। हमें यहाँ पर अपने debit card को एक्टिवेट भी करना होगा। और यहाँ पर साथ ही में दोस्तों यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर एक क्यूआर कोड का आपको सेक्शन देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों क्यूआर कोड के थ्रू आप पेमेंट ले सकते हैं। अगर आप ये शेयर करेंगे किसी भी बंदे के पास में तो वो स्कैन करके आपको पेमेंट भी कर सकता है। यहाँ पर शेयर करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि शेयर ऑन व्हाट्सएप पर शेयर कर सकते हैं या यहाँ पर अपने अकाउंट इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ पर कॉपी भी कर सकते हैं। अब यहीं पर दोस्तों देख सकते हैं कि ऊपर आपको एक बैंकिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा भाई। तो यहाँ पर हमें जो कार्ड का एक सेक्शन देखने को मिल जाता है, तो हम यहाँ पर कार्ड वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। सो इसके बाद में आप देखेंगे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि अट्रिया वन की तरफ से हमें debit card देखने को मिल जाता है, online debit card for use, यानी कि आप कहीं भी इसे ऑनलाइन कहीं भी किसी भी जगह आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जो आपको इसके open book की तरफ से आपको debit card प्रोवाइड karaya jata Hai. कोई भी यहाँ पर इसका कोई एनुअल चार्जेस आपको देने की ज़रूरत नहीं है और ना तो कोई इसकी हेडन फीस आपको देने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं इस कार्ड के थ्रू, जैसे आप बिल वगैरह पे कर सकते हो, ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो, इसके जो टिकट ऑनलाइन बुक कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। लेकिन इसके पहले हमें इस कार्ड को एक्टिवेट करना भी होगा। कार्ड को एक्टिवेट करने के लिए एक्टिवेट वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। अब इसके पहले दोस्तों देखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंप्लीट योर केवाईसी का सेक्शन मिल जाएगा। इसके बाद में ही जो हम कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं, इसका नंबर वगैरह सब कुछ हमें मिल जाएगा। अब यहाँ पर इस कार्ड को एक्टिवेट करने के लिए भाई हमें इसकी कंप्लीट केवाईसी करना होगा। तो कंप्लीट केवाईसी आप देख सकते हैं कि कंप्लीट योर केवाईसी। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको बिजनेस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, क्लिक करेंगे। बिजनेस टाइप के अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं कि इंडिविजुअल हैं आप या फिर आपका कोई प्रोप्राइटरशिप है, ठीक है, पार्टनरशिप है, या फिर दोस्तों आपकी कोई पब्लिक है, ट्रस्टेड है, अदर्स है, ऐसे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करेंगे। देन यहाँ पर अब आपको यहाँ पर आधार कार्ड का वेरिफिकेशन करना होगा, इसलिए प्रोसीड करेंगे। देन इसके बाद में जो भी आपका नाम होगा, जो आपने नाम टाइप किया रहा होगा, वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आप अपना आधार नंबर को टाइप करेंगे, इसके बाद में प्रोसीड। अब आपके आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड करी जाएगी, तो वो ओटीपी ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल करना पड़ेगा, आपको मैनुअली फिल करना पड़ेगा, ऑटोमेटिक भी फिल हो सकती है। इसके बाद में वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। सो इसके बाद में दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो आधार कार्ड वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर पर्सनल पैन कार्ड वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि पैन कार्ड आपको कैसे अपलोड करना रहेगा, तो साफ-साफ यहाँ पर नीचे भी दर्शाया गया है कि अच्छे से अपने पैन कार्ड को अपलोड करना होगा। Upload your PAN card, PAN card का वेरिफिकेशन करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और एक पैन कार्ड की फ़ोटो को कैप्चर करना है। इसके बाद में दोस्तों देखेंगे कि टैग ए पिक्चर पर क्लिक करके आप फोटो को क्लिक कर सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर आपकी गैलरी में पड़ा हुआ पहले से फ़ोटो तो उसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और पैन कार्ड को कुछ इस तरीके से हम यहाँ पर अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद में प्रोसीड करेंगे।
देन यहाँ पर कैलकुलेशंस का हमें मैसेज मिल चुका है, अंडर प्रोसेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ तरी इस तरीके से प्रोसेस में चला जाएगा। देन इसके बाद में आपका कार्ड एक्टिवेट हो जाएगा। आप यहाँ पर डन के सेक्शन पर क्लिक करेंगे, क्योंकि जब तक हमारी केवाईसी नहीं होगी तब तक ही यहाँ पर क्या है कि हमें कार्ड वगैरह नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये काम आपको ज़रूर कर लेना है। अब जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर अपनी केवाईसी को कंप्लीट कर लिया, तो यहाँ पर इस कंपनी को ये पता चल गया कि भाई ने अकाउंट को ओपन करा है। तो यहाँ पर बैंक की तरफ से यहाँ पर जो एक रुपये ट्रांसफ़र करा गया है, आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं। सो दोस्तों कुछ इस तरीके से एक open book के अंदर अपना एक zero balance account open कर सकते हैं। भाई यहाँ पर हम आपको फिर एक बार बताना चाहेंगे कि अगर आपको छोटा मोटा लेन देन करना है तो ऐसे आप वैलेट ऐप अकाउंट को ओपन कर सकते हो बड़ी आसानी के साथ में, जहाँ पर आपको debit card मिल जाता है, यूपीआई तुरंत आप एक्टिवेट कर सकते हो, सारी चीज़ें यहाँ पर मिल जाती हैं और सारा चीज़ें हमने आपको यहाँ पर लाइव करके भी दिखा दिया है। जैसे दोस्तों आपका यहाँ पर अंडर प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा, सक्सेसफुल आपका यहाँ पर कार्ड भी जनरेट हो जाएगा। जैसे दोस्तों क्लिक करेंगे तो कार्ड भी आपको देखने को मिल जाएगा। सो भाई अभी दोस्तों आपने ये जो पूरा प्रोसेस देखा है, एक open book में zero balance account open करने का पूरा प्रोसेस हमने आपको बता दिया। अब जैसे दोस्तों हमने यहाँ पर आधार केवाईसी करा तो अंडर प्रोसेस दिखा रहा है, ये थोड़ी देर के बाद में फिर 24 घंटे के अंदर अंदर अप्रूवल हो जाएगा और इसके भाई कार्ड को बड़ी आसानी के साथ में ऑनलाइन किसी भी प्लेटफॉर्म पर इसके कार्ड को आप यूज़ कर पाओगे। इसके यूपीआई एप्लीकेशन को भी आप बड़ी आसानी के साथ में आप यूज़ कर पाओगे। तो यहाँ पर हमने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया, लेकिन उससे पहले फिर हम एक बात बताना चाहेंगे कि अगर आपको छोटा मोटा लेन देन करना है तभी आप एक ऐसी वैलेट ऐप में अकाउंट को ओपन करिए, वरना दूसरे बैंकों में आप अकाउंट ओपन कर सकते हो। और वो सभी वीडियोस के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, उन्हें भी आप चेकआउट कर सकते हो, चैनल को भी चेकआउट कर सकते हो। सो अगर आपको इस वीडियो में जानकारी सही लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, सभी दोस्तों के पास वीडियो शेयर करना, और अगर मन में कोई भी डाउट है तो comment करके पूछ सकते हो। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।